दोस्तों मैं Faraz Malik, आइए आज आपको लिए चलते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ, क्योंकि पश्चिम बंगाल में इस वक्त चुनावी मौसम काफी ज्यादा गर्म है। अप्रैल में यहाँ पर विधानसभा के चुनाव होना है। एक तो हमारे देश के अंदर चुनाव बहुत होता है, पिछले चार पांच महीने में आप लोग देखिए कितने सारे चुनाव हो गए हैं और हर चुनाव ऐसा होता है जहां पर हमारे बड़े-बड़े नेताजी अमित शाह जी हुए, मोदी जी हुए, योगी जी हुए और भी बड़े-बड़े नेता प्रचार में पहुंच जाते हैं। जब हमेशा चुनाव होगा और हमेशा हमारे देश के नेताजी प्रचार में ही रहेंगे तो देश के लिए कब सोचेंगे। हमारे देश के बड़े-बड़े नेता बिजी तो बहुत रहते हैं, लेकिन वो जनता के लिए शायद नहीं रहते हैं, अपनी कुर्सी को बचाने के लिए ज्यादा बिजी रहते हैं। हमेशा चुनाव प्रचार होता रहता है। बिहार का चुनाव हुआ था, दो तीन महीने कैसा प्रचार चला, सारे मंत्री वहां पहुंच गए, सारे बड़े-बड़े नेता पहुंच गए। उसके बाद वो छोटा सा एक निकाय चुनाव हुआ था हैदराबाद में, वहां पर भी बड़े-बड़े नेता पहुंच गए थे, अमित शाह जी, योगी जी, जेपी नड्डा, मतलब कोई भी चुनाव होता है बड़े-बड़े चेहरे वहां पर पहुंच जाते हैं। आजकल चुनाव ऐसा ही हो रहा है और तीन चार महीने पहले से ही इसकी तैयारी होने लगती है। अब पश्चिम बंगाल का चुनाव है, इसके बाद यूपी का चुनाव आ जाएगा दो हज़ार बाईस में। तो फिलहाल इस वक्त काफी ज्यादा गर्मा गर्मी का माहौल है पश्चिम बंगाल के अंदर और अब अमित शाह जी वहां पर गए हुए हैं, उन्होंने वहां पर जाकर एक और बड़ा ऐलान कर दिया है। ऐलान क्या किया उन्होंने, एक तरीके से वहां के मतुआ समुदाय को रिझाने के लिए, उनका वोट पाने के लिए एक बड़ी बात कह दी। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आखिर ये मतुआ समुदाय है क्या। मतुआ समुदाय तकरीबन सत्तर विधानसभा सीटों का खेल बिगाड़ सकता है। ये मतुआ समुदाय पाकिस्तान के बहुत कमजोर हिंदू हैं जो बंटवारे के वक्त जब बांग्लादेश बना था तो पाकिस्तान बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल के अंदर आकर रहने लगे थे। बहुत पुराने लोग हैं ये मतुआ समुदाय के लोग, बहुत पुराने हैं, अपने देश के अंदर बसे हुए। इनके पास देखिए वोटर आईडी भी होगा, आधार कार्ड भी होगा, क्योंकि ये लोग वोट डालते हैं। जब ये लोग वोट डालते हैं तो इनके पास सब कुछ तो होगा, तो फिर अब इनको कौन सी नागरिकता चाहिए है। लेकिन अमित शाह ने कहा है कि अगर हम चुनाव जीत जाते हैं तो हम सी डबल ए के तहत मतुआ समुदाय के सभी लोगों को भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। लेकिन बड़ा सवाल यही उठता है कि जब वो नागरिक नहीं है तो चुनाव में वोट क्यों डालेंगे? जब भारत के नागरिक ही नहीं है, चुनाव में वोट डालने का अधिकार तो भारत के नागरिकों का है, तो फिर मतुआ समुदाय के लोग चुनाव में वोट क्यों डालते हैं? तो उनके वोट लेने के लिए वहां पर बहुत ज्यादा राजनीति हो रही है। Mamta Banerjee कह रही हैं कि वो सी डबल ए लागू नहीं करेंगी, जबकि अमित शाह ने कहा है कि टीकाकरण, जो कोरोना का टीकाकरण हो रहा है, उस टीकाकरण के खत्म होने के साथ ही सी डबल ए लागू कर दिया जाएगा। और बीजेपी एक बार जो कानून बनाती है, बीजेपी कोई भी कानून बनाती है तो उसको पूरा जरूर करती है। अमित शाह ने कहा कि सी डबल ए लागू जरूर होगा टीकाकरण के खत्म होने के बाद, और जितने भी मतुआ समुदाय के लोग हैं उनको हम सी डबल ए के तहत नागरिकता दिलाएंगे। अमित शाह ने कहा कि इससे किसी अल्पसंख्यक की नागरिकता जाएगी नहीं, बल्कि जो लोग आए हुए हैं उनको नागरिकता दी जाएगी। लेकिन इस कानून का आखिर विरोध क्यों हुआ? इस कानून में काला यह बताया जा रहा है कि इस कानून के तहत और जो धर्मों के लोग हैं उनको तो नागरिकता दे दी जाएगी, लेकिन जो मुसलमान शरणार्थी अपने देश के अंदर आए हुए हैं उनको नागरिकता नहीं दी जाएगी, यानी मुसलमानों को नागरिकता नहीं दी जाएगी और सारे लोगों को नागरिकता दी जाएगी। इसी वजह से इस कानून का विरोध हुआ था, इस कानून को काला माना गया था। लेकिन ओवैसी साहब ने भी कह दिया है कि अगर आप CAA दोबारा से लागू करेंगे तो हम दोबारा से इंशाअल्लाह पूरे देश में निकलकर इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे, इसके खिलाफ आंदोलन करेंगे। लेकिन यहाँ पर कुछ लोगों का यह भी कहना है कि अमित शाह सिर्फ राजनीति का मुद्दा बना रहे हैं CAA को, क्योंकि मतुआ समुदाय नागरिकता चाहता है और अमित शाह चाहते हैं कि इस तरीके से उनको लुभाकर उनका वोट लेकर चुनाव जीत लिया जाए बंगाल के अंदर। तो फिलहाल यही सब चलता रहता है, देखते हैं कब लागू होता है CAA। वो बात ठीक है कि CAA से किसी की नागरिकता जाएगी नहीं, लेकिन जो एक एनआरसी का लफ्ज अमित शाह ने लिया था उसको लेकर ज्यादा लोग परेशान है कि अगर CAA लागू करके अमित शाह सबको नागरिकता दे देंगे और उसके बाद एनआरसी लागू करेंगे और एनआरसी में बहुत सारे लोगों को वो बाहर कर सकते हैं। तो इसी वजह से लोगों ने इस कानून के खिलाफ प्रदर्शन किया था। अब देखते हैं भाई आगे क्या होता है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, एक और नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।